दोस्तों आज के इस क्लास में आप सब लोग का स्वागत है। आज मैं यहाँ पे बात करने वाले हैं इंग्लिश 100 मार्क्स के पोएट्री सेक्शन का नाइन्थ नंबर चैप्टर, जिसका नाम है snake. ठीक है, और इस चैप्टर को हम लोग बहुत ही अच्छे से देखेंगे। क्या चीज ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस इस चैप्टर में जितने भी आएंगे ना, वो सारे क्वेश्चंस हम लोग बहुत ही अच्छे से इसको समझ लेने वाले हैं। कहीं से कोई प्रकार की आपको दिक्कत नहीं रहने वाली है जब आप इस क्लास को देखते हैं तो। ठीक है, शुरू किया जाए, जल्दी से सारे लोग आ जाइए और फिर हम लोग यहाँ पे अपना क्लास को शुरू करेंगे, जो कि आज हम लोग देख रहे हैं snake चैप्टर को। ठीक है, snake चैप्टर के समरी को ऑलरेडी हम लोग कवर कर चुके हैं। ठीक है, समरी को हम लोग ऑलरेडी देख चुके हैं। ठीक है, सारांश को ऑलरेडी हम लोग कवर कर चुके हैं। अब बारी आती है एमसीक्यू टाइप क्वेश्चंस यानी ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस आपको देखने को। ठीक है, तो अब यहाँ पे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को ही हम लोग देखने वाले हैं। ठीक है, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को ही देखने वाले हैं चैप्टर नंबर 9 का। तो सारे लोग आ जाइए और फिर हम क्लास को करते हैं शुरू। ठीक है, चलो आ जाओ जल्दी जल्दी सारे लोग। देखो अपने लोग का जो है ना इंग्लिश कुछ ही समय में बस खत्म ही होने वाली है, मतलब कुछ ही दिन में और अब इंग्लिश खत्म हो जाने वाली है आप लोग का। यूट्यूब पे भी हम कंप्लीट ऑलमोस्ट कर चुके हैं अब। ठीक है, तो चलिए यहाँ पे वेरी फर्स्ट क्वेश्चन नंबर से स्टार्ट करते हैं। वेरी फर्स्ट क्वेश्चन अपने सामने है। पहला नंबर क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन है snake has been composed by. Snake जो है किसके द्वारा कंपोज किया गया है? ठीक है, किसके द्वारा snake कंपोज किया गया है? अपने पास ऑप्शन में है Rupert Brooke ji, K N Daruwalla ji, T S Eliot, D S Lawrence. ठीक है, ये आपको बताना है। जल्दी जल्दी सब लोग जवाब दीजिए, क्या हो जाएगा आंसर फर्स्ट नंबर क्वेश्चन का? पहला क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगी? चलो, तो यहाँ पे फर्स्ट का राइट आंसर जैसे कि यहाँ पे आप लोग डी बता रहे हैं, बिल्कुल यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा snake has been composed by. Snake किसके द्वारा लिखा गया? डीएस लॉरेंस जी के द्वारा। ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी करेक्ट आंसर हो जाने वाली है। फर्स्ट का right answer option number D correct answer. ठीक है, अगले क्वेश्चन पे चलिए बढ़ते हैं। सेकंड नंबर क्वेश्चन देखते हैं। दूसरा क्वेश्चन यहाँ पे क्या है? और हाँ, एक और बात है, जितने भी स्टूडेंट दे रहे हैं यहाँ पे अभी देखो चैप्टर आप कंप्लीट है, और अभी यहाँ पे जितने सारे क्वेश्चंस आपको मिलेंगे ना, आप हमें लास्ट में बताना कि कितना आपको याद था या फिर कितना आप सही सही यहाँ पे आप क्वेश्चन का आंसर गेस कर पाए थे। ठीक है, तो ये आप हमें लास्ट में बताइएगा।
सेकंड नंबर क्वेश्चन अपने सामने है, the poet D S Lawrence went to the water through to dash, ठीक है, मतलब कवि जो है dh Lawrence जो है वो गए थे, ठीक है, पानी के तरफ जो गए थे वो किस लिए गए थे, किस लिए गए थे? Pour water, clean water, take water, drink water, none, क्या हो जाएगा आंसर? इन सब में से कुछ नहीं या फिर इन सब में से कुछ है, वो आपको जवाब देनी है। चलो तो यहाँ पे आंसर देख लेते हैं। dh Lawrence went to water through dash, तो ये आंसर यहाँ पे हो जाएगा टेक वाटर और ड्रिंक वाटर। dh Lawrence जो कवि हैं snake चैप्टर के, वो जो है पानी की तरफ किस लिए जाते हैं? वो जाते इसलिए है कि उनको प्यास लगी थी, वो पानी पीने के लिए जा रहे थे, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर अपने पास ए करेक्ट आंसर हो जाएगी, ठीक है, option number A correct answer हो जाएगी। देखो अभी तक आपको snake चैप्टर ना अगर क्लियर नहीं है, चलो आगे बढ़ते हैं, ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे हम लोग स्नेक को ना पहले एक बार समझा देते हैं आपको, ठीक है। snake चैप्टर जो है बेसिकली, ठीक है, snake चैप्टर को बेसिकली सबसे पहले हम आपको समझाते हैं। सबसे पहले इसको लिखे कौन है, इसको लिखे कौन है? dh Lawrence जी, ठीक है, dh Lawrence जी इसको लिखे हैं, ठीक। स्नेक जो है बेसिकली ये dh Lawrence जी जो थे, इनको क्या लगा था, ये बहुत ज्यादा क्या था, बहुत ही ज्यादा हॉट डे था, ठीक है, गर्म दिन था, हॉट डे था। अभी देखो आपको सारे क्वेश्चंस इसी से बन जाएंगे जो हम आपको बता रहे हैं ना snake चैप्टर में, उस आपको देखना सारे क्वेश्चंस लगभग इसी से बन जाएगा। snake चैप्टर को dh Lawrence जी लिखे हैं, एक बहुत ही गर्म दिन था। इनको क्या लगता है, इनको लगता है अचानक क्या चीज, इनको लगता है अचानक क्या चीज, ये जो है थ्रस्टी फील करते हैं, ठीक है, इनको लगता है प्यास, ठीक है, ये थ्रस्टी फील करते हैं। तब ये क्या करते हैं, ये जो है जाते हैं क्या चीज की तरफ, ये जाते हैं पॉट को देखते हैं या पीचर को देखते हैं, ठीक है, पॉट बोलो या पीचर बोलो, पानी की तरफ जाते हैं, ठीक है। तो ये पानी देखने के लिए जाते हैं तो पानी नहीं था, ठीक है, वाटर की तरफ जाते हैं तो देखते हैं पानी था ही नहीं, ठीक है। तो उसके बाद ये क्या करते हैं, ये आते हैं पानी के पास आते हैं और लेकिन वहां पे क्या देखते हैं, ठीक है, वहां पे ये क्या देखते हैं कि जो snake था यहाँ पे वो क्या देखते हैं कि एक snake जो था, ठीक है, एक snake जो है वो आ रहा था, ठीक है, एक दरार था दीवार में, उस दरार से आ रहा था, ठीक है, वहां से वो आ रहा था सांप और वो जो है ना मतलब लाइक वो पानी पीने सिप सिप करके, ठीक है, वो लाइक सिप सिप करके वो पानी पी रहा था, ठीक है, snake जो है, ठीक। तो मतलब कवि को ऐसा लगा कि वो दूसरा व्यक्ति है, जो दूसरे लोग हैं जो यहाँ पे आए हैं, सेकंड कॉमर अपने आप को कहते हैं कवि, क्योंकि फर्स्ट कमर तो snake हो गया, पहले आने वाला आने वाले तो snake हो गया, ठीक है। अब उसके बाद यहाँ पे क्या होता है, कवि क्या करते हैं, इस snake को यहाँ पे जैसे ही snake पी रहा था ना पानी, तो यहाँ पे कवि क्या करते हैं, एक लॉग उठाते हैं, एक ग्लमसी लॉग उठाते हैं और उस लॉग से हमला कर देते हैं, ठीक है, उस लॉग से उस snake को हमला कर देते हैं। बाद में उनको क्या होता है, पश्चाताप पश्चाताप होता है और बाद में वो ना, वो जो है snake को, बाद में वो snake को किंग ऑफ एग्जाइल का भी दर्जा देते हैं, उनको राजा राजा कहते हैं snake को, सांप को, ठीक है। तो सबको समझ में आ रहा है ये सब? देखो पूरा चैप्टर अभी आपको समझ में आ जाएगी यहीं से, इतना जो है ना रटने की जरूरत, इतना सारा चीज करने की जरूरत भी नहीं है, ठीक है। चलो, तो बेसिकली वो क्या करते हैं, वो जो है उसको बाद में किंग का भी दर्जा देते हैं और वो अपने आप को उस कहते हैं कि हम वो चांस मिस कर दिए उस राजा से मिलने का, ठीक है, उस जीवित राजा से मिलने का। बाद में वो ना आ, क्या चीज के बारे में बोलते हैं, वो जो है सिसली जुलाई का भी चर्चा करते हैं, सिसली जुलाई का भी चर्चा करते हैं, जिसमें वो इतना स्मोकिंग के बारे में बताते हैं, ठीक है।
यहाँ पे वो कहते हैं सिसली में, सिसली जगह जो है वहां पे जुलाई में क्या होता है, बहुत ही ज्यादा गर्मी होता है। यहाँ पे स्मोकिंग कहने का मतलब ये हुआ, ठीक है। तो बाद में ये वो भी कहते हैं। आगे बढ़े, चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग। होप सो आप लोग को समझ में आ रहा होगा। चलो, मतलब टोटल मिला के snake जो था उसको, आ, वो उसको लिखे कौन है, dh Lawrence ही लिखे हैं। बहुत ही गर्मी का दिन था, वो बहुत ही प्यासे थे, पानी की तरफ जाते हैं लेकिन पिक्चर में देखते पानी था ही नहीं। तो उसके बाद वो क्या करते हैं, पानी के, आ, फिर जाके वो पानी भरने के लिए या पानी पीने के लिए जाते हैं, तब वो सांप देखते हैं, ठीक है। और सांप जो है पानी पी रहा था सिप सिप करके, तो कभी जो है एक लॉग उठाते हैं, एक डंडा उठाते हैं, सांप को मारते हैं और बाद में उनको पछतावा होता है और वो बाद में अपने रचना के समय वो किंग का भी दर्जा देते हैं सांप को, ठीक है, कि वो एक राजा था जिससे हम, अ, चांस मिस कर दिए मिलना, ठीक है। फिर बाद में वो सिसली जुलाई का भी चर्चा करते हैं, इतना स्मोकिंग के बारे में बताते हैं, ठीक है, कि जुलाई सिसली जुलाई का महीना में सिसली में क्या होता है, बहुत ही ज्यादा गर्मी हो जाती है। ये सब भी चर्चा करते हैं कि मतलब वही गर्मी था ऐसा और इसमें उनको प्यास वगैरह लगा हुआ था, ठीक है। चलो, तो यहाँ पे ये सेकंड का राइट आंसर ऑप्शन नंबर अपने पास क्या हो गया, ए, कि मतलब कवि को क्या लगा था, पानी के, पानी की तरफ क्यों गए थे, उनको प्यास लगा था, ठीक है। तीसरा सवाल देखिए, तीसरा सवाल अपने पास है, dh Lawrence was born in and died in. dh Lawrence जी का जन्म कब होता है, ठीक है, जन्म कब होता है और उसके बाद इनका निधन कब होता है, ठीक है, उसके बाद इनका निधन कब होता है। ये दो अपने पास सवाल है एक ही क्वेश्चन में, तो ये आपको जवाब देनी है, जल्दी जल्दी सब लोग जवाब दीजिए, क्या आंसर हो जाएगी। चलिए जल्दी से जवाब दीजिए। चलो ठीक, चलो तो यहाँ पे आंसर अपने पास क्या हो जाएगी, dh Lawrence जी का जो जन्म होता है 1885 में होता है और निधन जो होता है 1930 में होता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर अपने पास ए करेक्ट आंसर हो जाएगी। उसके बाद अगला सवाल यहाँ पे देखिए, the snake came to dash to drink water. Snake जो है, snake जो है क्या, क्या चीज के पास आया था पानी पीने के लिए, ठीक है। snake जो है क्या चीज के पास आया था पानी पीने के लिए, तो अपने पास आंसर क्या हो जाएगा, वो वाटर थ्रो के पास आया था, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगी।
फाइव नंबर सवाल पे चलते हैं। The poet was in pyjamas and went to take water with a dash. कवि जो है पैजामा में थे और वो जो है पानी लेने के लिए किस, क्या चीज लेके जाते हैं, ठीक है, एक जग लेके जाते हैं, एक पीचर लेके जाते हैं, एक बकेट लेके जाते हैं, क्या हो जाएगा, ठीक है। तो वो बेसिकली कवि जो थे ना वो क्या लेके जाते हैं, वो जो है एक पीचर लेके जाते हैं, मतलब एक घड़ा लेके वो जाते हैं पानी को भरने, ठीक है। ऑप्शन नंबर अपने पास बी करेक्ट आंसर हो जाने वाली है, ठीक है। फाइव नंबर का right answer option number B correct answer. आगे बढ़ते हैं, चलो आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है हमारे पास सिक्स नंबर, और सिक्स नंबर क्वेश्चन यहाँ पे क्या है, छठा नंबर क्वेश्चन, इसमें यहाँ पे बोला जा रहा है in Sicily black and innocent black innocent but gold are dash, ठीक है। देखो एक चीज हम आपको बताते हैं, सिसली जो जगह है ना, सिसली जो जगह है, एक और चीज यहाँ पे है, ठीक है, एक और चीज बताया गया snake के बारे में, ठीक है। सिसली में क्या होता है ना, जो ब्लैक होता है, ब्लैक सांप होता है, वो क्या होता है, उसको इनोसेंट माना जाता है, ठीक है, मासूम माना जाता है। और वही जो है गोल्डन, गोल्ड कलर का जो रहता है उसको पॉइजनस माना जाता है, मतलब वो जहरीला माना जाता है, ठीक है, सांप को, सिसली snake को, ठीक है, समझ में आया। तो अपने पास सवाल जो है यही है कि in Sicily black are innocent but gold are, gold are क्या हो जाएगा, गोल्ड are हो जाएगा पॉइजन, पॉइजनस, ठीक है, यानी वेनोमस, वेनोमस। यहाँ पे ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी जहरीला। अगले सवाल पे बढ़ते हैं, सेवन नंबर क्वेश्चन, सातवां क्वेश्चन यहाँ पे क्या है, the snake sipped water and look at the poet speaker. सांप जो है uh, क्या करता है, पानी को पीता है, ठीक है, और uh, कवि के तरफ कैसे देखता है, कवि के तरफ वो कैसे देखता है, तो कवि के तरफ वो कैसे देखता है, ठीक है, तो कवि की तरफ वो, अ, वैगुली, अ, देखता है, मतलब जैसे वो देख नहीं पा रहा है ठीक से, क्लियरली नहीं था, ठीक है, विजुअल सही से नहीं था। ऑप्शन और बी करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी धुंधला सा। ठीक, आगे बढ़ते हैं हम लोग। यहाँ पे सेवन नंबर क्वेश्चन है, सातवां नंबर, अ, यहाँ पे आठवां नंबर क्वेश्चन है, ठीक है, सेवन नंबर क्वेश्चन हो गया है। आठवां नंबर क्वेश्चन देखते हैं। एट नंबर क्वेश्चन यहाँ पे है, D S Lawrence wish to talk to the dash. D S Lawrence क्या इच्छा करते थे, विश क्या करते थे कि काश उस सांप से मिल पाते, ठीक है, वो जो है, अ, स्नेक लाइक ए किंग, वो जो सांप जो था जैस, अ, जैसे राजा महाराजा की तरह वो जो था उससे काश मिल पाते, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट आंसर हो जाएगी। अगले सवाल में बढ़ते हैं हम लोग, अ, नाइन नंबर क्वेश्चन पे। नौवां क्वेश्चन में चलिए देखते हैं। नाइन नंबर क्वेश्चन में यहाँ पे क्या बोला जा रहा है, इसमें बोला जा रहा है Lawrence compared, uh, compare the snake to a dash. Lawrence जो है कंपेयर करते हैं स्नेक को क्या चीज से। देखिए बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, यहाँ पे इसका जवाब बताइए जल्दी से क्या हो जाएगी, ठीक है, जल्दी से आप लोग बताइए थोड़ा सा क्या हो जाएगी जवाब। चलो तो आंसर यहाँ क्या हो जाएगा, लॉरेंस का कंपेयर द स्नेक टू, सांप की तुलना किससे किए हैं, तो सांप की तुलना ना वो किए एक, अ, समुद्री पक्षी जो है, अ, एल्वाट्रॉस जो है, ठीक है, एल्वाट्रॉस जो है ये, ये जो पक्षी है इससे किए हैं, ठीक है, ये जैसे पानी पीता है उसी तरीके से सांप भी पानी पीता है सिप सिप करके, तो वही चीज यहाँ पे कंपेयर भी किए हैं, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट आंसर। आगे बढ़ते हैं टेन नंबर क्वेश्चन, दस नंबर क्वेश्चन यहाँ पे बढ़ते हैं, ठीक है। देखो ये पक्षी था समुद्री, ये उड़ गया है ना, समुद्री पक्षी है ना, यहाँ पे कंपेयर किससे करते हैं स्नेक को, तो स्नेक का कंपेयर किससे करते हैं, एक सी वर्ड से करते हैं, समुद्री पक्षी से करते हैं, है ना, तो वही सी वर्ड उड़ के चला गया। ठीक, आगे बढ़े, चलो आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। Uh, which tree is mentioned in the poem snake? Snake में कौन सा पोएम की चर्चा किया गया है, स्नेक में कौन सा पोएम का चर्चा किया गया है, ये आपको बतानी है। क्या वो पक्षी मजा आया ना, पक्षी जो उड़ रहा था, ठीक है।
चलो आगे बढ़ते हैं। सवाल अपने पास है विच ट्री, ठीक है, which tree is mention in the poem snake. Snake में कौन से, अ, जो है, अ, ट्री का चर्चा किया गया है? तो इसमें एक ट्री जो है ना जिसको कारब ट्री कहते हैं, ठीक है, कारब ट्री, ठीक है, ये एक ट्री है जो कि क्या था, दीवार में जो दीवार जो था ना, दीवार में क्या था, एक छोटा सा दरार था, ठीक है, उस दरार से सांप आया था और इसी दीवार के पीछे जो था ना, एक दीवार के पीछे जो है एक पेड़ था, ठीक है, एक दीवार के पीछे जो है एक पेड़ था, ठीक है, तो इसी, इसी पेड़ के पेड़ ये कौरव ट्री जो था ना, इसी के पीछे ये जो दीवार के पीछे था और इसी दीवार के दरार से ना वो सांप अंदर चला जाता है, ठीक है, और वो पानी पीने के लिए आता है। तो वही यही जो है कौरव ट्री के बारे में चर्चा किया गया था, ठीक है, यही कौरव ट्री के बारे में चर्चा किया गया था। आगे बढ़े, चलो अगले सवाल पे बढ़ते हैं, एट नंबर क्वेश्चन पे, सॉरी इलेवन नंबर क्वेश्चन पे। इलेवन नंबर क्वेश्चन अपने पास है, what did Lawrence throw. Lawrence क्या चीज फेंकते हैं? लॉरेंस जो है एक गलमसी लॉग जो है एक अनारी, ठीक है, गलमसी का मतलब अनारी, ठीक है, और डंडा, ठीक है, एक अनारी डंडा को वो फेंकते हैं, लकड़ी का डंडा उसको वो फेंकते हैं। Option number A correct answer. अगले सवाल में बढ़ते हैं, इतना smoking is in dash, इतना स्मोकिंग इज इन डैश, इतना स्मोकिंग जो है वो कहाँ पे है, ठीक है, मतलब गर्मी जो है बेसिकली वो कहाँ पर है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अ, इतना स्मोकिंग कहाँ, सिसली जुलाई में है, ठीक है, कहाँ पे, सिसली जुलाई। ऑप्शन नंबर अपने पास क्या हो जाएगी, एक करेक्ट आंसर हो जाएगी, एक करेक्ट आंसर हो जाएगी। देखो हम छोटा सा जो ये बताए हुए हैं इसी से आपको लगभग सारे क्वेश्चंस बन जा रहे हैं, है ना। आगे बढ़ते हैं, अगले सवाल पे चलते हैं। यहाँ पे अगला सवाल हमारे सामने क्या है, हमारे पास जो अगला सवाल है वो क्या है, चलिए उस पे भी चलते हैं। अगला सवाल हमारे सामने है, जस्ट ए सेकेंड।
अगला सवाल जो हमारे सामने क्या है, अगली सवाल है हमारे सामने, the snake came appeared to the water through for the dash. The snake came to the water through for, uh, water through, uh, of the dash, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा, आंसर अपने पास क्या हो जाने वाली है, I think कुछ थोड़ा सा दिक्कत है, let me check. ठीक है, तो हम लोग कितने नंबर क्वेश्चन पे पढ़ रहे थे, हम लोग पढ़ रहे थे, ये सब देख चुके हैं। ठीक है, हम लोग कौन से क्वेश्चन पे पढ़ रहे थे, 12 नंबर क्वेश्चन पे, 13 नंबर पे, तो इसका आंसर पोइट हो जाएगा। अगले सवाल पे आते हैं 14 नंबर, और यहाँ पे according to the poet Etna was related to, Etna किससे संबंधित है, इटना जो है सिसिली से संबंधित है, है ना। चलो तो किससे संबंधित है, सिसिली से, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट आंसर 14 नंबर क्वेश्चन का। आगे बढ़ते हैं, 15 नंबर क्वेश्चन बढ़ते हैं। 15 नंबर क्वेश्चन में यहाँ पे क्या बोला जा रहा है, इसमें है the snake seem to the poet, uh, like, snake जो है सांप को, मतलब स्नेक जो है, uh, कवि को कैसा लगता है, वो लगता है किंग ऑफ एग्जाइल, निर्वासन का वो राजा लगने लगता है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगी। चलिए अगले सवाल पे बढ़ते हैं हम लोग 16 नंबर क्वेश्चन पे। ठीक है, 16 नंबर क्वेश्चन में यहाँ पे क्या बोला जा रहा है, the poet says that he was like, ठीक है, म-, मतलब, अ, कवि कहते हैं कि वो जो है, अ, वो लग रहे थे कि मतलब वो एक सेकंड कॉमर है, जैसे कि वो दूसरा आए, वो दूसरे नंबर पे आए हुए हैं। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी, क्योंकि पहले नंबर पे सांप आया हुआ था। आगे बढ़ते हैं, अ, what type of day was it when the poet saw the snake, ठीक है, कैसा दिन था जब कवि ने उस सांप को देखा था। ठीक है, सांप को देखा था तो वो बहुत ही ज्यादा गर्मी वाला दिन था, बहुत ही ज्यादा हॉट डे था। ठीक है, dh Lawrence जी को बहुत ही गर्मी दिन था, हॉट डे था, यहाँ पे बताए हुए भी हैं। आगे बढ़ते हैं, 18 नौ क्वेश्चन का जवाब दीजिए जल्दी से। यहाँ पे सवाल क्या है, सवाल अपने पास है who hit the snake, ठीक है, स्नेक को कौन मारा था, ठीक है, who hit the snake, चोट कौन पहुंचाया था। तो आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा कभी पहुंचाया था, dh Lawrence ने पहुंचाया था। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट आंसर हो जाएगी। चलते हैं अगले सवाल पे। अगला सवाल हमारे सामने है 19 number, the poet wished that dash would come back, ठीक है। द पोएट मतलब पोएट जो है वो इच्छा करते हैं कि uh, क्या कौन आ जाए, ठीक है, कौन दोबारा से आ जाए, वो सांप दी snake वो जो है दोबारा से आ जाए। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट आंसर हो जाएगी। चलिए आगे बढ़ते हैं, हम लोग 29 क्वेश्चन पे आते हैं। 29 क्वेश्चन पे यहाँ पे क्या है, इसमें बोला जा रहा है was was it was it a cowardice that I dare not kill him is from, ये जो लाइन है कहाँ से लिया गया है, ठीक है, I dare not kill him, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो है ना, मतलब ये सेंटेंस ही आप देख रहे हो, ये किल्ड हिम बेसिकली चर्चा ही किया गया snake में, ठीक है, कि शायद मैं कायर था कि मतलब मैं उसे मार नहीं सका, ये सब, ठीक है। किस चैप्टर में आया है, ये आया है snake चैप्टर में, ठीक है, dh Lawrence जी लिखे हैं। ऑप्शन और सी यहाँ पे करेक्ट आंसर। अगले सवाल में बढ़ते हैं, if you were not afraid you would kill him, ठीक है, if you were if if you were not afraid you will kill him, ठीक है। तो यहाँ पे uh, ये जो लाइन है कैसे लिया गया, तो ये लाइन भी लिया गया है snake चैप्टर से, ठीक है, ये लाइन जो है snake चैप्टर से लिया गया है, तो ये आपको याद रखनी है। देखो ये सब पूरे लाइन बाय लाइन जब पढ़ोगे ना उस समय आपके लिए क्लियर होगा। अभी बढ़ते हैं आगे, and stopped and drank a little more, he lifted his head from his drinking dash is from, ठीक है। तो मतलब बेसिकली ये जो है ना ड्रिंकिंग is from, drinking आगे और सेंटेंस है, ठीक है। मतलब देखो सीधा सी बात है, लिफ्टेड आप देखोगे लिफ्टेड his head मतलब वो अपना सर उठाया था, सांप ने उठाया था, बेसिकली वो snake चैप्टर का लिया गया है ये सारे लाइन। ऑप्शन और अपने पास सी करेक्ट आंसर हो जाएगी, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, और आगे हम लोग को बढ़ना नहीं है क्योंकि हम लोग यहाँ पे इतने सारे क्वेश्चंस को ही देखेंगे इस चैप्टर से क्या। चलो तो यहाँ पे अपने पास snake से जितना भी क्वेश्चंस था वो कंप्लीट हुआ। अभी हम आपको यहाँ पे टोटल मिला के 22 क्वेश्चंस करवाए हैं, ठीक है। 22 में से आपका कितना सही हुआ ये आप हमें नीचे कमेंट करके बताइए तो जल्दी से, ठीक है। 22 में से कितना सही हुआ है। देखो सबसे पहले आपको क्या बताया, snake जो है dh Lawrence जी के द्वारा लिखा गया था। बहुत ही गर्मी का दिन था, वो प्यासे थे, पानी की तरफ जाते हैं, पानी नहीं मिलता है, पीचर उठाते हैं, फिर पानी की तरफ चलते हैं और वहां पे देखते हैं कि कि snake पहले से पहुंचा हुआ था और वो सिप सिप करके पानी पीता है, वो लॉग उठाते हैं, ठीक है।
उसके बाद बाद में वो पछताते हैं कि भाई हम उसको क्यों मारना चाह रहे थे, ठीक है। तो और बाद में जब लिखना, लिख रहे थे ना तो वो किंग का भी दर्जा उस सांप को देते हैं, ठीक है। और उसके बाद एक सिसली जगह है, सिसली जहाँ पे क्या होता है जुलाई के महीना में बहुत ही ज़्यादा गर्मी होता है। सिसली में क्या होता है ना, सांप जो ब्लैक रंग का होता है उसको इनोसेंट माना जाता है और जो गोल्ड कलर का होता है उसको पॉइजनस माना जाता है, ठीक है। माना जाता है कि वो बहुत ही ज़्यादा जहरीला है।
सबका इक्कीस में इक्कीस, बीस में बीस सही हुआ है, बाईस में। सर मेरा शायद एक गलती है, ओके।
चलो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, आप लोग ऐसे ही अच्छे से पढ़ाई करो। और बाकी अब जो है एक अंतिम चैप्टर बाकी है माई ग्रैंड मदर्स हाउस, वो भी हम आपको अच्छे से समरी करवा देंगे। तो अच्छे से पूरा सा, सारा चीज़ आपका कंप्लीट हो जाने वाली है इंग्लिश का। तो होप सो आप लोग सारे चैप्टर्स देखे होंगे, जो लोग नहीं देखे हैं पहले का सारे चैप्टर्स तो अच्छे से जाइए और देखिए, पहले शुरू से चैप्टर वन से देखना शुरू करिए और अच्छे से सारे चैप्टर्स को कंप्लीट कर लीजिए, ताकि आपके एग्जाम में कहीं से भी प्रश्न आए ना आप आसानी से बना सको, ठीक है। तो आज की वीडियो में बस यहीं पे रुकते हैं, आज लाइव यहीं पे एंड करते हैं। उम्मीद करते हैं आप लोग को ये क्लास पसंद आया होगा, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आप यहाँ पे सीखे होंगे, और ऐसा है तो आप इस वीडियो को लाइक कर लीजिए, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हम लोग फिर मिलेंगे अगले क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय।